की बात करते हैं तो भारत से अपेक्षा करना भी बहुत स्वाभाविक है भारत का सामर्थ भारत का इनोवेशन कल्चर भारत का इंफ्रास्रक्टर भारत का स्कील्ड और इनोवेटिव मेंपावर भारत का फेवरबल पॉलिसी एंवार्मेंट यह सारी बातें इस अपेक्षा का आधार है इनके साथ ही भारत के पास जो दव प्रमूख शक्तियां है वो है ट्रॉस्ट और दूसरा है स्केल आधानजी कि बिना ट्रस्ट और बिना स्केल हम टेक्शनोलोडी को कौने कौने तक नहीं पहुचा सकते हैं और मैं तो कहूंँगा कि ट्रॉस्ट यह ट्थिक्न Psychology जो वरत्वान की है उसमें ट्रॉस्ट ये पुर्वशर्थ है इस दिशा में भारत के प्रयासों की चर्चा आज पूरी दुनिया कर रही है आज भारत सो करोर मोबाइल फोन के साथ मोस्ट कनेक्टेट डेमोक्रिसी अब दो वर्ल है सस्ते स्मार्ट और सस्ते इंटरनेट डेटा ने भारत के डिजिटल वर्ल का काया कल्प कर दिया है आज भारत में हर महिने आठ सो करोर से अधीक यूपी आई अधारिट डिजिटल पेमेंट्स होते हैं आज भारत में हर दिन साथ करोड यूपी अधेंटिफिकेशन्स होते हैं भारत के कोविन प्रेटफॉर्म के माध्यम से देश में दो सो बीस करोड चे अधिक वैक्षिन डोज लगी बीते वर्षों में भारत ने 28 लाग करोड रुपीय से अधिक सीधे अपने सिटिजन्स के बैंक खातों में भेजे हैं डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर्ट जंधन योजना के माध्यम से हमने अमेरिका की कुल आवाजी से भी ज्यादा लोगों के बैंक खाते खोले हैं और उसके बाद यूनिक डिजिटल आइडेंटिटी यानि आधार के द्वारा उन्हें ऑथेंटिकेट किया और फिर सो करोर से ज्यादा लोगों को मोबाइल के द्वारा कनेक्ट किया कि बात करने